आइए बच्चों, अब हम समझते हैं सहभागी अवलोकन क्या है। नाम से ही समझ में आ रहा है बच्चों, सहभागी यानी जिस समूह में हम जाकर रहते हैं, उसमें समूह की गतिविधियों में भाग लेते हैं और उस समूह में उठते बैठते हैं, वहाँ साधारण व्यक्ति बनकर रहते हैं और उस ग्रुप का अध्ययन करते हैं। तो सहभागी अवलोकन सहभागी अवलोकन में अवलोकनकर्ता अवलोकित समूह का सदस्य बनकर उसमें घुल मिल जाता है, अपना वास्तविक उद्देश्य वह प्रकट नहीं करता तथा समूह की प्रत्येक गतिविधि में भाग लेता हुआ समूह के वास्तविक व्यवहार का अवलोकन करता है। इससे हमें इस, इसे हम इस रूप में भी परिभाषित कर सकते हैं। यंग ने कहा है कि सामान्यतः अनियंत्रित अवलोकन का प्रयोग करने वाला सहभागी अवलोकनकर्ता उस समूह के जीवन में ही रहता है तथा भाग लेता है जिसका कि वह अध्ययन कर रहा होता है। लुंडबर्ग कहते हैं कि इसमें अवलोकनकर्ता अवलोकित समूह से यथासंभव घनिष्ठ संबंध स्थापित करता है, अर्थात वह समुदाय में बस जाता है और समूह के देवी दैनिक जीवन में भाग लेता है। अभी मैंने आपको बताया भी था, अनियंत्रित अवलोकन में बच्चों हम कोई सूची पहले से बनाते नहीं, हम पहले से क्या-क्या अध्ययन करके आएँगे यह नहीं बनाते हैं। तो अपने आप के अपने व्यवहार को हम किसी सीमा के अंदर नियंत्रित नहीं करते हैं और जैसे दैनिक जीवन हम जी रहे होते हैं वैसे ही अध्ययनकर्ता उस समूह के अंदर जाता है और उसमें अपना जीवन यापन करने लगता है और उसे उसमें जो भी नई नई गतिविधियाँ दिखाई देती हैं उन आंकड़ों को वह एकत्रित करता जाता है। तो सहभागी अवलोकन की परिभाषाओं से भी यह स्पष्ट हो जाता है कि इस प्रकार के अवलोकन में अवलोकनकर्ता बिना अपना रहस्य और उद्देश्य प्रकट किए समूह का सदस्य बनकर समूह के वास्तविक व्यवहार का अवलोकन करता है। सामाजिक मानवशास्त्र की जो प्रमुख विशेषता समुदाय के सदस्यों के पारस्परिक संबंधों और अंतरक्रियाओं का अध्ययन एक समग्र रूप में करना है तथा सहभागी अवलोकन इसमें पूर्ण रूप से सहयोगी है। इसमें अवलोकनकर्ता अवलोकित समूह के सदस्यों के साथ इतना अधिक घुल मिल जाता है कि जॉन मेज कहते हैं कि इसमें अवलोकनकर्ता के हृदय की धड़कन तथा अवलोकित समूह के व्यक्तियों के हृदय की धड़कन एक हो जाती है। यह तभी अर्थपूर्ण हो सकता है जबकि समूह के सदस्यों के सोचने एवं व्यवहार करने के ढंग से अवलोकनकर्ता का पूर्ण एकीकरण हो जाए। सहभागी अवलोकन के जो गुण हैं वो क्या हैं, आइए अब हम उन्हें देखते हैं।
सहभागी अवलोकन के जो गुण हैं, उनमें सबसे पहला जो गुण है वो है स्वाभाविक व्यवहार का अध्ययन। सहभागी अवलोकन में क्योंकि अवलोकनकर्ता अपना उद्देश्य प्रकट किए बिना समूह के सदस्यों में घुल मिल जाकर अध्ययन करता है, अतः इससे लोगों में स्वाभाविक और वास्तविक व्यवहार का अध्ययन करना संभव हो पाता है। यह स्वाभाविक व्यवहार का अध्ययन करने की सबसे उपयुक्त प्रविधि मानी जाती है। अब जो सहभागी अवलोकन का सहभागी अवलोकन का जो दूसरा जो गुण है वो है गहन एवं सूक्ष्म अध्ययन। क्योंकि इसमें अवलोकनकर्ता समूह का सदस्य बनकर अध्ययन करता है, अतः वह समूह के समस्त पक्षों के बारे में, संपूर्ण छोटी छोटी बातों के बारे में जानकारी प्राप्त करने में सफल हो जाता है। उसके द्वारा किया गया अध्ययन विस्तृत होने के साथ साथ अति सूक्ष्म भी होता है। तीसरा जो इसका विशेषता है वो है अधिक विश्वसनीय, क्योंकि सहभागी अवलोकनकर्ता गहन रूप से स्वयं समूह का सदस्य बनकर अवलोकन करता है, इसलिए उसके द्वारा एकत्रित सूचनाएँ अधिक अधिक विश्वसनीय होती हैं। वह विभिन्न बातों एवं पहलुओं को देखकर उन्हें अर्थपूर्ण ढंग से समझ सकता है। यदि किसी घटना के बारे में कोई संदेह है तो वह पुनः परीक्षण निरीक्षण द्वारा अन्य लोगों से जानकारी प्राप्त करके उसे दूर कर सकता है। फिर प्रत्यक्ष और अर्थपूर्ण अध्ययन भी इस विधि के द्वारा संभव है। सहभागी अवलोकन अवलोकित समूह के प्रत्यक्ष अध्ययन का अवसर प्रदान करती है, साथ ही वह अर्थपूर्ण अध्ययन में भी सहायक है। अवलोकनकर्ता केवल बाहरी व्यवहार का अध्ययन नहीं करता, बल्कि प्रत्येक बात को बारीकी से अर्थपूर्ण ढंग से देखने का प्रयास करता है। एक और इसका जो गुण है वो है सरल अध्ययन। और सहभागी अवलोकन के आंकड़े संकलन करने की एक सरल प्रविधि है। इसमें सबसे कठिन कार्य समूह की सदस्यता ग्रहण करना और यदि यह कार्य सफलतापूर्वक हो जाए तो वास्तविक व्यवहार का अध्ययन करना बहुत सरल हो जाता है। अब सहभागी अवलोकन के ये तो हुए गुण। सहभागी अवलोकन में कुछ दोष भी हैं। क्या-क्या दोष हैं, चलते चलते हम इन्हें भी देख लें। सहभागी अवलोकन में जो सबसे बड़ा दोष है वो है संपूर्ण सहभागिता संभव नहीं है। किसी भी बाहरी व्यक्ति या समूह के दैनिक जीवन या समुदाय के पूर्ण रूप से घुल मिल जाना इतना आसान नहीं है।
जितना हम इसको समझ रहे हैं। संपूर्ण सहभागिता संभव न हो पाने के कारण इसे अधिकतर विद्वान अव्यवहारिक प्रविधि मानते हैं। बाहरी व्यक्ति चाहे समूह के सदस्यों पर कितना भी विश्वास प्राप्त क्यों न कर ले, उसे संदेह की दृष्टि से देखा जाता है। कुछ विद्वानों ने यह तर्क दिया है कि समूह के सदस्यों के विभिन्न कार्यों में सहयोग देकर उसको फोटोग्राफ, तंबाकू, भोजन या अन्य अनिवार्य वस्तुएँ बांटकर उनका विश्वास प्राप्त किया जा सकता है, परंतु यह अधिक उचित नहीं लगता क्योंकि इससे समूह के सदस्यों के व्यवहार में कृत्रिमता आ जाती है। जो इसका दूसरा जो अवगुण है वो है अनेक परिस्थितियाँ सहभागिता से परे हैं। सहभागी अवलोकन का दूसरा प्रमुख दोष यह है कि इसका प्रयोग अनेक परिस्थितियों में नहीं किया जा सकता। कुछ परिस्थितियाँ ऐसी होती हैं जिनकी सदस्यता अनुसंधानकर्ता न तो ग्रहण कर सकता है और न ही पूर्ण रूप से उन परिस्थितियों में भाग ही ले सकता है। जैसे कि बंदियों का अध्ययन करने के लिए अनुसंधानकर्ता स्वयं बंदी, पुलिस के अफसरों का अध्ययन करने के लिए पुलिस अफसर, लोकसभा के सदस्यों का अध्ययन करने के लिए लोकसभा सदस्य तथा डाकुओं का अध्ययन करने के लिए स्वयं डाकू नहीं बन सकता। अतः यह केवल सीमित परिस्थितियों के अध्ययन में ही सहायक है। तीसरा जो इसका दोष है वो है वस्तुनिष्ठता का अभाव। यदि अनुसंधानकर्ता अवलोकित समूह के सदस्यों में घुल मिल जाता है तो समूह के प्रति घनिष्ठता एवं सहानुभूति के कारण उसमें पक्षपात की संभावना बढ़ जाती है, क्योंकि अवलोकनकर्ता स्वयं समूह के एक महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त कर लेता है, इसलिए समूह पर आने वाली विपत्तियाँ, प्रसन्नताएँ, लड़ाई झगड़े उसे निरंतर प्रभावित करते हैं, रहते हैं, जिसके कारण वह अपना अध्ययन तटस्थ रूप से नहीं कर पाता। दूसरा एक और जो दोष है वो है सीमित प्रचलन। सहभागी अवलोकन प्रविधि का प्रयोग केवल कुछ परिस्थितियों में ही, विशेष रूप से छोटे समूह और जनजाति समूहों के अध्ययन में ही किया जा सकता है। भूमिका की सामंजस्य की समस्या भी इस अवलोकन में होती है। सहभागी अवलोकन में अनुसंधानकर्ता को दो विभिन्न भूमिकाएँ निभानी पड़ती हैं। प्रथम तो अवलोकनकर्ता की तथा दूसरी समूह के सक्रिय सदस्य की। यह जरूरी नहीं है कि अनुसंधानकर्ता इन दो विपरीत भूमिकाओं में सामंजस्य रख सके। यदि सामंजस्य सामंजस्य नहीं रखा जा सकता तो अध्ययन में अनेक कठिनाई आ जाती है।
इस अवलोकन में समय और धन का भी अधिक व्यय होता है। सहभागी अवलोकन में समूह की सदस्यता प्राप्त करने में बहुत समय लग जाता है, कई बार कई महीने और साल लग जाते हैं। फिर अध्ययन से संबंधित आंकड़े एकत्रित करने में भी काफ़ी समय लग जाता है। अधिक समय लगने के कारण यह विधि बहुत अधिक खर्चीली भी होती है और सही आलेखन की समस्या भी इस विधि में होती है, क्योंकि अनुसंधानकर्ता ने अपना उद्देश्य प्रकट नहीं किया होता है। अतः वह जब किसी बात को देखता है तो उसके सम्मुख सही आलेख की समस्या पैदा होती है। हो सकता है कि बहुत सी बातें जो उसे लिखनी थी, जिनके आंकड़े उसने एकत्रित करने थे, वह सामान्य घटना समझकर छोड़ दे और कई बार सामान्य घटनाओं के आंकड़े भी वह विशेष घटना समझकर जो है लिख ले। तो और कई बार वह कुछ महत्वपूर्ण घटनाओं को भी उस समूह से लगाव के कारण छोड़ पाता है या छोड़ देता है। तो यह जो है वह सहभागी अवलोकन के दोष हैं।